दोस्तों, जब भी जब भी क्या लगभग रोज़ हमारी छत पे फूल खिलते हैं तो कई बार मैं नहीं ले पाती हूँ और कई बार मैं इनको सूट कर लेती हूँ। तो कितना खूबसूरत है दोस्तों, देखिए, है ना? देखिए। <laughs> राम राम दोस्तों, देखिए कितनी खूबसूरत सुबह। और हमारे जो ये नीचे जो ये लगे हुए हैं घर के, देखिए किस तरह से हमारे पपीते कितने पके हुए हैं, लेकिन कोई तोड़ नहीं रहा है। एक एक पपीता मतलब एक एक बोरा फले हैं और बहुत सारे पपीता के पेड़ हैं, लेकिन बहुत ऊँचे हो गए हैं, इसलिए तोड़ने में थोड़ी परेशानी होती है। और हमारा मुनगा देखिए आप, कितना सुंदर फला हुआ है। मुनगा दोस्तों बहुत अच्छा होता है, इसके फूल, इसके फल, इसके पत्ते, सारा कुछ समझिए कि मेडिसिन के काम आते हैं। आपके स्वास्थ्य के लिए ये बहुत अच्छा होता है। अगर आपके पास थोड़ी सी भी जगह है तो इसको ज़रूर लगाएँ। दोस्तों, इसके फूलों की इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनती है और मुनगा के पकौड़े तो वाह। तो आप लोग भी मुनगा लगाएँ। शुगर बीपी वालों के लिए बहुत अच्छा होता है दोस्तों, और भी बहुत सारे इसके गुण हैं। तो दोस्तों, फिर सुबह हुई और फिर मैं सोच रही हूँ क्या तोड़ूं क्या तोड़ूं। कल तोड़ी लाल भाजी और लाल भाजी आ, मतलब दूसरी सब्जी बनी, लाल भाजी रखी रह गई। अब फिर से वही, अब मतलब लाल भाजी अभी बनेगी, काट पीट के रखा गई है, अभी बनेगी। तो फिर से लाल भाजी तोड़ के रख देना। चना बहुत पसंद है दोस्तों मेरे को, अब थोड़े से अच्छे हो रहे हैं। दोस्तों आ, मौसम और सीज़न का बहुत असर होता है और सीजनेबल चीज़ ही सबको लगाना चाहिए, नहीं तो फिर वो पौधे संघर्ष करते हैं, उतने अच्छे नहीं होते हैं। बारिश में उगाया हुआ पालक, शायद मैंने जुलाई में इसको उगाया था और जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, इस तरह से इसको हम खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं। किस तरह से दोस्तों देखिए, मैं बोलती हूँ कि एक बार उगाइए आप और उसको खाते रहिए, वो ख़त्म नहीं होगा। बस इस, इसका ड्रेनेज अच्छा होना चाहिए, पानी होल्ड नहीं होना चाहिए, पानी खूब चाहिए पालक को, लेकिन होल्ड नहीं होना चाहिए, पानी निकल जाना चाहिए। इसीलिए बारिश में भी इतनी बार, सावन में, भादों में भी हमारे पालक को हमने खाया है, क्योंकि ये कहाँ पर लगा है मैं आपको बता रही हूँ।
देखिए, एक ये टब है सीमेंट का, गाय के पानी जिसमें देते हैं तो वही फूट गया था थोड़ा सा तो फिर इसको मैं उठा के लाई और पालक लगा दिया। तो दोस्तों, ये दो साल से यहाँ रखा हुआ है मतलब डेढ़ साल से रखा हुआ है। तो कुछ कुछ इसकी <laughs> वेजिटेबल चेंज होते रहती है, इसका जगह यही बना रहता है। तो दोस्तों, मैं आ गई छत पर और आज मैं तोड़ूँगी दोस्तों, देखती हूँ क्या तोड़ती हूँ। दोस्तों, आज मैं ये लेके आई हूँ सूपा। दोस्तों, गाँव में बहुत चलता है, इसके बगैर काम नहीं होता और दोस्तों, मेरा भी इसके बगैर काम नहीं होता आ, क्योंकि मैं भी <laughs> कहीं ना कहीं गाँव से जुड़ी हुई हूँ। तो दोस्तों, मैं तोड़ूँगी भिंडी, ये देखिए। तो हमारी भिंडी जो है, एक बार जब मैं तोड़ूँगी तो एक सब्जी का दोस्तों ये हो जाएगी। मतलब इतने पेड़ हैं इसमें कि एक सब्जी के लिए ये आराम से हो जाएगी। ये देखिए, ये। तो आज तोड़ लेती हूँ दोस्तों, जब भी सब्जी तैयार हो तोड़ने लायक उसको ज़रूर तोड़ ले, नहीं तो उसकी फ्रूटिंग रुकती है। वो अपनी ताकत, पौधा जो है अपनी ताकत उसी में लगाता है जो उसमें जो पौधा, जो फल लगा रहता है। इसलिए ये देखिए, एक हाथ से तोड़ रही हूँ तो सही तरीके से तोड़ नहीं पा रही हूँ, इसको भी तोड़ लेती हूँ, तो कल फिर हो जाएगा ये। ये तो दोस्तों भिंडी मुझे बहुत पसंद है और मेरे बच्चों को भी भिंडी पसंद है। तो भिंडी तो तोड़ना ही है, लेकिन कुछ और हैं जो तैयार हो गए हैं और मैं तोड़ नहीं पा रही हूँ। तो देखती हूँ क्या क्या तोड़ूँगी। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से अभी और तोड़ूँगी है इसमें, तो उनको मैं तोड़ लेती हूँ। देखिए देखिए यहाँ से टूट गई गलत ये। तो दोस्तों ज़्यादा तो नहीं मिली, पर जो भी मिली हमारे लिए सफिशेंट है। ये देखिए, करीब एक पाव जैसे मिल गई, दो आलू डालकर बना लेंगे, एक सब्जी ये हो जाएगी। तो दोस्तों मुझे जो काम करने होते हैं गार्डन में वो मैं सुबह सुबह ही करती हूँ, क्योंकि मेरे पास सुबह अच्छा टाइम रहता है, कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं करता। तो मैं सुबह सुबह आती हूँ अपने गार्डन में और जो भी मेरा काम होता है मैं वो गार्डन में करती हूँ। और मुझे जो वेजिटेबल लेनी होती है, जो पौधे उगाने होते हैं, जो वेजिटेबल उगानी होती है, वो सारा कुछ मैं अभी सुबह सुबह ही करती हूँ। इसके बाद मैं शायद ही दिन में आती हूँ, कभी दिन में आती हूँ तो कुछ वेजिटेबल के लिए आती हूँ, काम करने नहीं आती हूँ। तो इस तरह से मेरा ये गार्डन का देखभाल का दिनचर्या है, रूटीन है। आ, क्योंकि सुबह सुबह आपका माइंड भी अच्छा रहता है और आप जो चाहें उगाएँ और उस टाइम पे लोग डिस्टर्ब भी नहीं करते हैं। दोस्तों, फूल कितना अच्छा खिला हुआ है। देखिए, चौलाई को हम खा नहीं पाए और वो पक गई। अब उसको हटा के मेरे को कुछ दूसरा उगाना पड़ेगा। पालक तोड़ लिया था, इसलिए पालक अच्छे हो रहे हैं। तो दोस्तों, आइए कुछ सब्जियाँ और तोड़ लें जो दूसरे पौधों को डिस्टर्ब कर रही हैं। तो हम क्या तोड़ेंगे, आइए हम आपको बताते हैं। चूँकि हमें ज़रूरत नहीं है, वेजिटेबल मेरे पास रखी हुई है, यहीं से तोड़ कर ले गई हूँ तो, लेकिन अभी क्या करें। ये देखिए, ये ये जो है ना बैगन, इससे डिस्टर्ब हो जा रहा, तो पहले मैं इसकी भाजी तोड़ लूँगी, इसके बाद इसको मैं साफ़ कर दूँगी। तो दोस्तों, भाजी हम तोड़ेंगे जहाँ से ये टूट जाए, जहाँ से ये मुलायम हो, इस तरह से। ये देखिए, इसके बाद मैं इसको उखाड़ दूँगी दोस्तों, क्योंकि ये मेरा उद्देश्य ही था कि हम जो पहले हो जाएगा वो ठीक रहेगा। तो वो ये देखिए, तो पहले हो गई लाल भाजी, अब वो बैगन भी साथ में हो गया, तो बैगन को धूप नहीं लग रही है दोस्तों। पौधों की खुराक, पौधों की खाद जो है धूप है। खाद तो चाहिए, लेकिन धूप के बगैर कोई पौधा आपका नहीं होगा। वो सो वाले प्लांट अलग बात है, बाकी आपके वेजिटेबल जो है, खासकर लीफी वेजिटेबल, छाया में नहीं होती हैं। तो इसलिए इसको मैं आज भाजी को तोड़ लूँगी और यहीं गमले में रख देती हूँ। सब साफ है मेरा, क्योंकि हम Organic तरीके से उगाते हैं, कोई हमारे में रसायन खाद डलती नहीं है, जहर मुक्त। <laughs> तो दोस्तों, जहर मुक्त जीवन जीना है, रोग मुक्त जीवन जीना है, तो जहर मुक्त खाना शुरू कर दीजिए। अब सोचिए ना, एक छोटा सा ये टब टूटा हुआ, देखिए प्लास्टिक का टूटा हुआ टब, ये भी टूटा हुआ टब है, मतलब जो खराब हो जाए, जो फेंकने वाले हों आप, उसी में थोड़ी सी खाद भरिए, थोड़ी सी मिट्टी भरिए, शुरुआत करिए, इसके बाद होता चला जाता है। कौन कहता है कि आसमां में छेद नहीं हो सकता? एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो कोशिश करिए, अपने आप सब होता चला जाएगा। आपके पास कंटेनर भी होते चले जाएंगे, कंटेनर भी बढ़ते चले जाएंगे और खाद बीज भी बढ़ता चला जाएगा और आपका शौक भी बढ़ता चला जाएगा। क्योंकि एक बार जब इन भाजियों को आप टेस्ट करेंगे तो बोलेंगे, धत तेरे की, धत तेरे की, मैं क्या खा रहा था, मैंने पहले क्यों नहीं सोचा या सोची। खासकर महिलाएं, बहनें जो हैं, अगर चाहें ना तो क्या नहीं कर सकती।
कोमल है, कमज़ोर नहीं, शक्ति का नाम ही नारी है। हमारी महिलाएँ कोमल ज़रूर हैं, लेकिन कमज़ोर नहीं हैं। तो वो महिलाएँ अगर कोशिश करें ना, सब कुछ हो सकता है, वो कर सकती हैं। तो दोस्तों, अभी मैं आपको बताऊँ, इतनी सुंदर ये वेजिटेबल मैं आपको दिखा रही। इसका कोई कंपेयर नहीं, कोई कहीं से भी आप इसके जैसा नहीं ला सकते। ये देखिए। तो कोशिश तो करो। ये हमारी, ये देखिए, ये वेजिटेबल ये हो गई। अब दोस्तों मैं इसको हटाकर इसके बाद आपको मैं फिर दिखाऊँगी, क्योंकि ये अब नहीं चाहिए, क्योंकि इस इस बैगन को देखिए, बैगन में फूल आ रहे हैं, ये देखिए, ये ये फूल आ रहे हैं और ये जो है दबा रहा है। तो इसको मैं आज थोड़ा सा करूँगी, फ्री करूँगी। तो दोस्तों देखिए, इस तरह से हमने इसको साफ़ कर दिया। इसमें बड़े बड़े मोटे मोटे पेड़ हो गए थे इसके भाजी के, लाल भाजी के, तो हमने साफ़ कर लिया। अब ये इस तरह से कुछ नीचे के पत्ते हम तोड़ देंगे इनके बैगन के, थोड़े इनमें और हवा लगे और ये तेज़ी से ग्रो करें। देखिए ये दबे हुए थे ना, ये थोड़े पतले पतले हो गए हैं, पर ये अभी ठीक हो जाएँगे तुरंत। अब मैं थोड़ी सी इसमें मिला दूँगी खाद और मिट्टी, क्योंकि इसके पोषक तत्वों को लाल भाजी ने ले लिया है। इस तरह से इसमें हम मिला देंगे और शाम को डाल देंगे पानी। पानी हम एक ही बार डालते हैं शाम को, तो ये देखिएगा बहुत जल्दी ग्रो करेगा। ये पत्ते भी थोड़े से ऐसे तोड़ दिए हमने, तो इस तरह से अभी एक दो पेड़ ऐसे हमने छोड़ दिया भाजी को, क्योंकि वो बहुत अच्छी होगी। जो एक दो पेड़ होता है ना, वो बहुत अच्छा होता है, तो उसको हमने छोड़ दिया। अब ये जो देखिए गार्बेज निकला, ये कचरा निकला, भाजी जड़ ये सब कुछ मैं डाल दूंगी कंपोस्ट होने के लिए, जो हमने बनाया हुआ है। तो जैसा मैं कह रही थी दोस्तों, अगर एक दो पेड़ होता है ना, तो वे इस तरह का होता है। फिर समझिए कि एक पेड़ में ही आपके घर के लोग पूरी भाजी खा लेंगे। ये देखिए, ये लाल भाजी। तो दोस्तों सब कुछ बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है। हमारे टमाटर भी देखिए फूल आने लग गए, और एक दो जगह तो फल भी आ रहे हैं और एक दो जगह ऐसे फूल आ रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं जाऊंगी ब्रोकली का पौधा लेने के लिए। मेरे पास आ, मैं आ, ये वाली कुछ सब्जियां नहीं उगा पाई हूँ, क्योंकि वो मिल नहीं रहा था। फिर वो दीपावली आ गई, फिर वो बोले कभी दशहरा, ये वो, ऐसी कुछ कुछ कहानियाँ हमको सुनाता रहा जो बेचता है।
दोस्तों, इसका पौधा दिखे मर गया। मैंने आपको कहा ना कि हर पौधे नहीं होते, लाल भाजी यहीं रखी रह गई कल। उड़ ना जाए, मैं इसको उठा लूँ। दोस्तों, इसमें मैंने लाल भाजी लगाई है कल और शाम को पानी डाला है तो ये मोस्ट हो गया। मिर्चियाँ भी खूब हुई हैं, थोड़ी सी मिर्ची तोड़ लूँ दोस्तों। जो हमें ज़रूरत होती है वो हम तोड़ लेते हैं, क्योंकि यही है हमारा फ्रिज, Organic फ्रिज। हम घर में सब्जियाँ ऐसे एक आध ही कभी कभार ले जाते हैं। मिर्ची गिर गई, जैसे रात में हम ले गए थे, नहीं कल सुबह ले गए थे लाल भाजी, उसको रखा था फ्रिज में, अभी उसको निकाल के काट पीट दिया है। ओहो, मुट्ठी में ज़्यादा हो जाए तो गिरने लगती हैं। क्या एक याद आ रहा है कि पानी बाढ़े नाव में, घर में बाढ़े दाम, दोनों हाथ उछालिए यही बड़ों का काम। तो जब ज़्यादा चीज़ें हो जाती हैं तो वो छलकने लगती हैं। <coughs> सॉरी। तो ऐसा करना चाहिए, बांटना चाहिए। बांटती हूँ मैं। देखिए कितने सुंदर हुए हैं, देखिए ये देखिए पक पक के कहाँ से दिखा <laughs> बता रही आपको। इधर खींचती हूँ तो इधर, ये देखिए। तो मिर्ची हमारी फ्रूटिंग कर रही है। एक बार थोड़ी सी मुरझा गई थी बेचारी, ये देखिए फिर से अच्छी हो गई हैं। अब मैं सोच रही हूँ इनमें सब में शाम को डालूंगी खाद वाली थोड़ी मिट्टी और फिर डालूंगी पानी, तो ये फिर से एकदम इसमें ताजगी आ जाएगी और इनको पोषण मिल जाएगा और फिर से और अच्छे से फ्रूटिंग करना शुरू कर देंगे। मेरे पास मिट्टियाँ बहुत रखी रहती है मिक्स करके, और मुझे जब मर्जी होता है मैं डालते रहती हूँ। दोस्तों, गोल मिर्ची का पौध मैं तैयार कर रही हूँ और पौध तैयार हो जाएगा, फिर जब मेरी गोल मिर्ची थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो फिर मैं ये पुराने वालों को हटा दूँगी, क्योंकि जितनी फ्रूटिंग होनी चाहिए नए पौधों की होती है उतनी नहीं हो रही है। नहीं तो ये तो इसमें पत्ते नहीं दिखते, सिर्फ फल दिखते हैं। ये देखिए, सिर्फ मिर्चियाँ दिखेंगी आपको, पत्ते नहीं दिखेंगे। फिर भी कर रही है, लेकिन वो जो करती है वैसे नहीं। अभी देखिए ये कितनी फ्रूटिंग करी है, इसमें पत्ते नहीं दिख रहे, सिर्फ आपको मिर्चियाँ दिखेंगी। पर्पल पर्पल पर्पल, सिर्फ मिर्चियाँ दिख रही हैं। दोस्तों, मेरा कहना है कि अगर आप चार पेड़ मिर्ची भी लगाते हैं ना, दो तीन तरह की दो दो पेड़ मिर्ची आप लगा लीजिए।
खा नहीं पाएँगे आप, खा नहीं पाएँगे। मतलब इतनी होंगी ना, हम तो मिर्ची के लिए कुछ भी नहीं, सूखी मिर्ची नहीं खरीदते, मिर्ची पाउडर नहीं खरीदते, चिली फ्लेक्स नहीं खरीदते। हमारे पास इतनी रखी रहती हैं कि हमारा पूरा साल चलते रहता है इन्हीं मिर्चियों में, और नई नई भी होते रहती हैं, मैं अभी तोड़ नहीं रही हूँ। मेरे को जितनी ज़रूरत होती है ऐसे तोड़ के मैं ले जाती हूँ घर के अंदर। मेरा कहने का मतलब कि मैं कुछ नहीं खरीदती, सब हमारे घर का। लोगों को शंका है कि गमले की सब्जी से आप नहीं खा सकते, इस शंका को दूर करिए आप और कोशिश करिए। दोस्तों ये मेथी है और कितनी सुंदर आई है, आप देखिए कितनी सुंदर उगी है। बस मेथी को, मेथी बस एक दो बार ले लीजिए और इसके बाद कंटेनर में कुछ और लगा दीजिए। और करेले का मैं क्या कहूँ दोस्तों, तोड़ नहीं पा रही हूँ। बेचारा सोचता होगा कि मुझे कब खाएंगे। कुछ कुछ तो पक भी जा रहे हैं, तोड़ना पड़ेगा। अब मैं सोच ली हूँ कल करेला और एक लौकी तोड़ूंगी। और नेनुआ भी बहुत हुए हैं, ऐसे चढ़ चढ़ के फल रहे हैं, लेकिन उनको भी नहीं तोड़ पा रही हूँ। हल्दियाँ पड़ी हैं हमारी और निकालने के लिए मिट्टी से। और मैं आपको दिखा रही, ये हल्दी जो है इसको हटाना है मेरे को, ये कंटेनर खाली करना है। तो दोस्तों मैं अकेला क्या क्या कर लूँ, मेरे लिए बहुत काम हो जाता है, अकेली मैं थक भी जाती हूँ। ये दोस्तों इसमें मैंने धनिया लगाया है और मेरे अडेनियम भी अच्छे बढ़ रहे हैं। हालांकि अभी डोरमेंसी का टाइम आने वाला है, लेकिन अभी उतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ रही है, इसलिए अडेनियम ग्रो कर रहे हैं। मैं कोशिश करूँगी आज मैं अपने अडेनियम को कुछ को प्रून कर दूँ। जेट प्लांट देखिए दोस्तों, वो भी प्रून के लिए तैयार है, कटाई छटाई। हमारी टोपियारी भी कटाई छटाई और सेब देने के लिए तैयार है। तो दोस्तों हमारे जो कुछ अडेनियम मैं आती हूँ और फिर बिना इनको प्रून करे चली जाती हूँ, तो मेरे को करना ही पड़ेगा, यही टाइम है। इसके बाद फिर डोरमेंसी का टाइम आ जाएगा, तो फिर इनको दिक्कत होगी। लेकिन ये फूल देखकर मैं लौट जाती हूँ। कभी इसमें सीड पॉट आए हुए थे देखिए, तो कुछ तो पक गए और अभी फिर से ये मतलब इसमें फूल खिल गए। तो अगर हमको मार्च अप्रैल में इनसे अच्छे फूल लेने हैं और पौधे को ब्रूसी करना है तो इसकी कटाई करनी ही पड़ेगी। ये देखिए, इसको मैंने टाइम से इसकी कटाई कर दी थी, प्रूनिंग कर दिया था। देखिए कितने अच्छे आ रहे हैं। लाल भाजी और ये तो भाजियाँ तो हर जगह कब्जा कर ले रही हैं। तो इस तरह से दोस्तों आज का मेरा काम है ख़त्म हुआ और अब मैं चलती हूँ और घर भी देखती हूँ।
सेम हमारी बहुत अच्छी हो रही है। बीन्स वगैरह भी अच्छी, बीन्स में अच्छी फलियाँ आ रही हैं, जब ज़रूरत होता है तोड़ लेते हैं। जब राइस वगैरह में लगता है ना, फ्राई करते हैं तो उसको तोड़ लेते हैं। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब आप लोग भी कोशिश करिए और ऐसा छोटा सा गार्डन बनाइए और सब्ज़ी उगाइए। थोड़ी सी शुरुआत करिए। अभी आप देखिए ये भाजी ये भाजी भी तोड़ने लायक है। ये आ, मतलब प्याज की भाजी। ये सरसों, ये मूली, अभी मूली लूँगी मैं, जो ज़रूरत होगा जितना, तीन चार आज की सलाद के लिए। और ये तो हमने तोड़ लिया था कल, लेकिन अभी जो बचे हैं एक बार और इनको तोड़ूँगी, इसके बाद इसको हटाकर कुछ और लगा दूँगी। टमाटर हमारे फलने शुरू हो गए दोस्तों। हाँ दोस्तों, मैं बैगन भी तोड़ लेती हूँ। ये बैगन रह जा रहा तोड़ने के लिए। ये ये हुआ, क्योंकि जब मैं तोड़ूँगी ना तभी ये फ्रूटिंग करेगा। सॉरी, इसमें एक लाल भाजी भी है, तो ये हमने तोड़ लिया बैगन भी। तो दोस्तों आज की सब्जी ये हमारी हो गई। मैं अपनी जेब से निकाल रही हूँ मिर्ची। <laughs> ये देखिए, और निकाल लेती हूँ। इतनी मिर्ची दिन भर के लिए पर्याप्त है दोस्तों, ये बहुत तीखी है। ये देखिए, अब नहीं है, ख़त्म। तो दोस्तों ये देखिए मिर्ची, भिंडी, बैगन, धनिया, लाल भाजी, तो ये पर्याप्त है हमारे लिए आज के लिए। बाकी सब्जियां और भी हैं जो यहीं से तोड़ के लेके जाती हूँ और रखी रहती है। जैसे अभी नेनुआ रखा हुआ है, यहाँ डोड़का बोलते हैं उसको। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं कि आपको आ, क्या जानकारी चाहिए। आप कमेंट्स कर दीजिए आप कहाँ के रहने वाले हैं, आसपास के हैं तो बीज और अडेनियम भी मैं फ्री में दूंगी, क्योंकि मैं पार्सल वगैरह करना मेरे लिए थोड़ा इजी नहीं है, इसलिए आ, नहीं कर पाती हूँ। बाकी अगर आसपास के हैं तो मैं बहुत सारे सीड्स दे दूँगी आपको, तरह तरह के वेजिटेबल के सिखाना सिखा दूँगी। कुछ खाद वगैरह भी मैं दे सकती हूँ, मेरे पास एक्स्ट्रा रखा रहता है, और अडेनियम भी दूँगी। तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपके घर में Organic फ्रिज हो जाए। Thank you दोस्तों। तो दोस्तों मूलियाँ रह गई थी तो मैंने थोड़ी सी मूली उखाड़ ली। इसके पत्तों की बहुत अच्छी साग बनती है, लेकिन चूंकि मेरे पास इतने सारे ऑप्शन हैं कि मैं अब इसको नहीं खाऊंगी, मेरी गाय खा लेगी। तो ये मूलियाँ हैं, अभी थोड़ी सी मूलियाँ मेरे को और लगानी है दोस्तों, क्योंकि मूलियाँ इतनी ही लगी हैं, तो मैं बस कंटेनर खाली होने का इंतज़ार कर रही हूँ।
तो ये हमने मिर्ची तोड़ ली, करीब ये छोटा सा खीरा भी है, एक किलो डेढ़ किलो जैसे मिर्ची है ये, देखिए। अब इसको हम रख देंगे सूखने के लिए, क्योंकि हमारे पास हरी मिर्चियाँ बहुत हैं, तो ये लाल मिर्ची को सुखा देंगे। तो दोस्तों इतनी मिर्ची हमने तोड़ी है कंटेनर से, थोड़ी सी रह गई है, लेकिन चलो आधा केजी जैसे तोड़ लिया। तो इसको हम डाल देंगे सूखने के लिए।
तो दोस्तों, हमारी वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, हमें सराहने के लिए, हमारा हमें सपोर्ट करने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा आभार। Thank you, thank you so much. आप इसी तरह से हमारी वीडियो को देखते रहें, सपोर्ट करते रहें और हम नए नए कंटेंट में वीडियो डालते रहेंगे। आपकी कोई सलाह हो, नेक सलाह हो तो आप ज़रूर दें, हम ज़रूर उस सलाह को मानेंगे। और धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।